अस्सालाम आलेकूम। इयों ध्कों औरकातरों हूँ। डियर सारी महभभ आपके लिए एधे सारा प्यार बहुज़शंगों प्रण। मैं आप लोंगे भी का Mr. Kaur, अज्ट कुछ बात को लेकर आयी हूँ भी सुछज़ंगी ह। अब लोग के साथ में, लेकिन सबसे पहले उस माली के शान पे एक बात किया, कि मेरे हिस्से से जादा तुने मेरी ठाली में परुसा है, कितनी भी मुश्किल आए, ऐ मुझे तुछ पर भरुसा है, लेकिन छीन कर खाने वाले का कभी पेट नहीं बढ़ता, और बाट कर खाने वाला कभी भूका नहीं रहता बाट कर खाने वाला कभी भूका नहीं रहता लेकिन कुछ लोग ये कह जाते है कि अगर नमाज में हुजूर का नाम आ जाए तो वो नमाज नहीं होती है पहले अजान होती है उसके बाद नमाज होती है अगर आजान में नभी का नाम ना लिया जाए तो वो आजान होगी जब आजान ही नेगी तो नमाज कैसे होगी पहले आजान उसके बाद नमाज होती है तो मैं ये कहना चाहूँगी कि नभी को अपने जैसा कहने वाले अरे जमीर से अपना साया तो उठा ले हमारे हुजर का कोई साया नहीं थे हम लोग आदमी हम लोग आम आदमी हमारे साया है क्योंकि हम लोग फरिश्टा नहीं हम लोग इंसाने ये कहना है लेकिन नभी को अपने जैसा कहने वाले जमी से अपना साया तो उठा ले कि नजाने कितने कावे बन गए होते, अकिदत के, जमी पे पढ़ गया होता अगर साया महम्मत का, अगर काफित पे पढ़ जाता तो भूबी जन्नती होता, खुदा ने इसलिए रखा नहीं साया महम्मत का, जो लोग नभी को अपने जैसा कहते हैं, उनके लिए कहना है मैं मानते हूं नवी आपके जैसा एक शर्थ पर कौंची शर्थ कि चांद को टुकरे करके दिखाओ फिर कहना अपने जैसा और डूबा हुआ सूरज बुलवाओ फिर कहना अपने जैसा अजी घर में बच्चों से तो अल्ला अल्ला कहला सकते हो मगर कंकर स कलमा पढ़वा फिर कहना अपने जैसा अजी मक्का-मदीना जाना आना फिर जाना कोई कमाल नहीं और शिप जाके वापस आँ और कहना अपने जैसा यहां लेकिन हिंदूस्तान को सबसे important बात ये है कि हिंदूस्तान को सबसे जो ज्रूरी क्या चाहिए हिंदूस्तान को एक्ता की जरुत है हम लोग एक्ता में रहेंगे तो सब कुछ मुँम्कीन नहींए सब हो सकता है एक्ता में तो क्या कहना है कि तोड़े कोई ये फूल तो पुल्दान रो पड़े और उसके साथ साथ ये संतान रो पड़े ऐसे फसा बनाओ मेरे देश वासियो हिंदू का घर जली तो मुसल्मान रो पड़े लेकिन जरूरत सजदा करवाते ये बादत कौन करता है अरे क्या हुआ तेरे माथे पर है ये सजदों के निशान कोई ऐसा सजदा भी कर जो जमीन पर निशान छोड़ जाए लेकिन समय के एक तमाचे की देर है प्यारे मेरी फगेरी भी क्या और तेरी बादशाही भी क्या जब खलास हो जाएगा आमाल से इप है पहिचान होते हैं इनसानों की मेहंगे कपड़े तो पत्ले भी पहनते हैं दुकानों में किसी को नाचिस नहीं समझना चाहिए क्योंकि पाने कितना ही गंदा क्यों आग बजाने के काम आते हैं लेकिन क्या कहना है ये कहना कि कुछ लोग ये कह जाते है कि हुसेन तरस गए थे पाने के लिए मैं कह दोना चाहूंगी कि मेरे घुसेन नहीं तरसे थे पानी के लिए पानी खुद तरस रहा था लबी हुसेन के लिए पानी खुद तरस रहा था लबी हुसेन के लिए क्योंकि हक के मिटी पल ईद हो जाती является, हेल बातिल की एध हो जाती अगर सर ना देते नभी कवी सर, तो सारी दुनिए ये जिद हो जाती सारी दुनिया ये जिद हो जाती लेकिं कुछ लोग कहते, यार ये खृरीब है इसे क्या बात करना है ये तो खरी हम लोग अमीर हम लोग अमीर के साथ बात लिए लेकिन उनको कहिना है कि ना देख कि हसना कभी पुटपात के फकेरों को फिर बताना के गरीबी किदर से आई है और किसी के फका कशिमे तंज न करना क्योंकि शाह मदिना के घर से आई है ये मिटी के बड़तर ये टूटी चटाई एकारस नादान क्या देखता है गरीबी तो मेरे महम्मद के घर में पली थी तू मेरे घर के सामान क्या देखता है गरीबी मेरे महम्मद के घर में पली थी तू मेरे घर के सामान क्या देते लेकिन फिर दो को सरे हश्र समा लेंगे महम्मद कमली में गरीबों को चुपा लेंगे महम्मद उम्मत को जहन्नम से बचा लेंगे महम्मद डालेंगे खुदा और निकालेंगे महम्मद कितने प्यारी बात कि डालेंगे खुदा निकालेंगे मुहमद लेकिन हमारे हुजूर क्या है कि हुबहु शकल में इंसान नजर आते हैं वो सादे कपड़ों में भी जिशान नजर आते हैं कुछ बड़े होकर भी लगते हैं जैसे फकीर हमारे सरकार तो चटाई पर भी सुल्ता नजर आते हैं लेकिन अल्ला रसुल की मिचकुछ गहरी बात के लबों पे तबस्म निगाहों में बिजली कियामत कहीं से चली आ रही है खुदा के लिए अपनी नजरों को रोको मेरे दिल के दुनिया लुटी जा रही है मेरे दिल के दुनिया लुटी जा रही है क्योंकि गए पर्दे में जब शाह आरब तो सर नजर आया अरब का एन का परदा हटा तो रब नजर आया क्योंकि बलगल उला बे कमाल ही कशफ दुजा बे जमाल ही हसना जमी वो खिसाल ही सलु अलेह वाल ही चाहा कि उसको वो जिसका कोई जवाब नहीं ये इन्तिखाब कोई मामूली इन्तिखाब नहीं कसम खुदा के खुदा भी यही कह रहा है आई नभी मेरा जवाब तो तु है पर तेरा कोई जवाब नहीं मेरा जवाब तो तु है पर तेरा कोई जवाब नहीं लें दुनिया जुकी है ये ज़िदों के सामने, किसी की नहीं चलती नसीबों के सामने अरे रोलसला का पुस्त खयाल करो गूगल नहीं चलेगा फरिश्टों के सामने गूगल कौन किसी के दुख के लिए रोता है, सब को अपने ही किसी घम में रोना है कैसे के जरूरत सजदा करवाती अबादत कौन करता है अरे क्या हुआ तेरे माथे पर है ये सजदों के निशान कोई ऐसा सजदा भी कर जो जमीन पे निशान छोड़ जाए कोई ऐसा सजदा भी कर जो जमीन पे निशान छोड़ जाए लेकिन मैंने का किसी को नाजिस नहीं समझना चाहिए एक शेर मुझे याद आ गई गालिब शायर इंटरनेशनल शायर आप लो जानते हैं वो कहते हैं कि हाथों के लखीरों पे मजज़ा ऐ गालिब क्योंकि नसीब उनके भी होते हैं जिनके हाथ नहीं होते है हमारे राइगंज Mten requires पेहल स अंदुल्वन होँ था कि हंदु मुझा को लेकर लेकि सब्सक्राइब कि जो हिंदु को सिर्फ हिंदू को प्यार कर रहucha हिए मुझु के तोड़े कोई फूल तो गुलदान रोपड़े उसके साथ साथ इस संतान रो पड़े ऐसी फुसा बनाओं मेरे देशवासियों कि गर जले मुसलमान रो पड़े ऐसे फुसा बनाओं और हिंदुस्तान को सबसे जरुष्यक्ता कि फॉस्तों को सबसे ज्यादा इंपटन बात है कि हम लोग संसा में रहेंगे तो सब цвет जी सकते हैं तो यह कहना है कि मैं आज शोशल मीडिया पेच ले आए थी कि कुछ लोग हमारे हुजूर को अनसर्ण कह जाते हैं उनके लिए यह जबाब था क्योंकि हम लोग सुने मुसल्माने हम लोग उम्मती है हम लोग मुसल्मान जन्नत में जा नहीं सकते अब मैं ऐसा क्यों कह रही कि मुसल्मान जन्नत में जा नहीं सकता अरे मुसल्मान जन्नत में जा नहीं सकता जब तक जनाबी पुन्डर मुसल्मान मेरे नभी का इशारा ना हो हम लोग जन्नत में नहीं जा सकते तो अपना ख्याल अपना ज्वाँ में याद रखे अल्ला हाफिज झाल झाल